नमस्कार, आप देख रहे हैं डीडी बिहार का morning live show Bihar Bihan और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट निहारिका। निहारिका की बेस्ट वाली गुड मॉर्निंग और स्वागत आप सभी दर्शकों का कार्यक्रम बिहार बिहान में। किसी ने क्या खूब लिखा है, ख्वाहिश नहीं मुझे मशहूर होने की, आप मुझे पहचानते हो बस इतना ही काफ़ी है। अच्छा लगता है हर सुबह आपसे मुलाकात करना, अपने मेहमान के माध्यम से, उनके अनुभवों के माध्यम से कुछ जानकारियाँ आपसे साझा करना, जीवन से जुड़ी हुई ढेर सारी बातें करना, थोड़ा मनोरंजन भी करना और सबसे अहम बात, आपकी सुबह का हिस्सा बनना। चलिए अब कार्यक्रम की बातें कर लेते हैं। अगर मैं देश की प्रगति की बात करूं, राज्य की प्रगति की बात करूं, तो बड़ा ज़रूरी होता है कि जो हमारा इंडस्ट्रियल बेस है वो मजबूत हो, आर्थिक रूप से हम सुदृढ़ हों और इसके लिए ज़रूरी है कि जो उद्योग धंधे हैं उनका विकास हो सके। जो युवा उद्यमी हैं उनके पास जो विचार हैं उन्हें हम उद्योग का स्वरूप दे सकें और साथ ही जो हमारी बड़ी मात्रा में हमारे पास जो बेरोज़गारी की समस्या है उसका भी हम समाधान ढूंढ सकें। पर जब हम इस क्षेत्र में आना चाहते हैं, कोई स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, स्वरोजगार की क्षेत्र की ओर बढ़ते हैं, तो कई सारी ऐसी बातें हैं, कई सारे ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब हम जानने की कोशिश करते हैं या जिनके माध्यम से आगे बढ़ना हमारे लिए सहज होता है। अब देख लीजिए, जैसे वित्त की समस्या है, इसके अलावा हम मार्केटिंग कैसे करें और साथ ही जब हम निर्माण की प्रक्रिया में शामिल हों तो सरकार की क्या योजनाएं उद्योग धंधों से जुड़ी हुई है। अगर आप ही उद्यमी हैं, अगर आप इस क्षेत्र में आना चाहते हैं, तो मैं आपसे कहूँगी कि आज का हमारा ये अंक खास आपके लिए ही है, क्योंकि आज हम कार्यक्रम में बातें करने वाले हैं उद्योग जगत से जुड़ी हुई क्या विशेष योजनाएं सरकार आपके लिए लेकर आई है और साथ ही किस तरह से आप विभिन्न क्षेत्रों में अपनी पकड़ बना सकते हैं। आज हम बातचीत करेंगे विशेष सचिव उद्योग विभाग बिहार सरकार से। फिलहाल बातें करती हूँ अपनी प्रोडक्टिविटी की, अपनी क्षमता बढ़ाने की। पता है, जब हम दिन की शुरुआत करते हैं ना, और अगर एक अच्छे विचार के साथ दिन की शुरुआत करें तो हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, मानते हैं आप भी, हमारे काम करने की क्षमता बढ़ जाती है। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत कर लेते हैं अपने पहले सेगमेंट अनमोल वचन से। आज हमने कथन लिया है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का। आइए नज़र डालते हैं। नहीं जाना है।
कुछ चीज़ें नहीं बदल सकता।
स्वागत करिए हमारे साथ हमारे आज के विशेष मेहमान श्री दिलीप कुमार सर का।
नमस्कार।
अभिनंदन सर, स्वागत आपका।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपका और दूरदर्शन का, जो मुझे आज बिहार बिहान कार्यक्रम के माध्यम से सभी दर्शकों के साथ रूबरू होने का मौका मिल रहा है।
सर, हमारे लिए बहुत हर्ष का विषय ये है कि आपके जो अनुभव हैं वो काफ़ी क्षेत्रों के साथ है। एक तो उद्योग जगत के साथ जहां आप फ़िलहाल कार्यरत हैं, इसके अलावा जो मास कम्युनिकेशन का फील्ड है, जो पत्रकारिता का फील्ड है और आपकी लेखनी, <clears throat> सारी विषयों पर हम बातें करेंगे। <clears throat> शुरुआत इस बात से करूँगी कि आपने मास्टर्स किया मास कम्युनिकेशन से और फिर यूपीएससी का रुख किया, तो ये जो बदलाव है ये कैसे आया और इसकी क्या वजह थी, कैसे ये डिसीज़न लिया?
वस्तुतः जब मैं कॉलेज के दिनों में था, टेंथ का एग्ज़ाम पास करने के बाद लगातार मैं अखबारों के लिए एज ए फ्रीलांसर लेखन करने लगा।
जी जी। हम्म अच्छा।
तो विभिन्न अखबारों के लिए मैं लिखता था।
हम्म हम्म।
उसी दौरान कविताएं और दूसरे साहित्यिक गतिविधियों में भी मैं भाग लेता था और दूरदर्शन और आकाशवाणी के भी अलग-अलग कार्यक्रमों में भाग लेता था।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो वस्तुतः पत्रकारिता की कोई डिग्री लेने से पहले मैं पत्रकारिता का काम चालू कर चुका था, क्योंकि जो लोग पत्रकारिता में थे, जो हमारे गुरु हुए, उनका कहना था कि कविता और कहानी के छपने के स्कोप जो है बहुत कम है, तो सीधे फील्ड रिपोर्टिंग यदि की जाए या अलग-अलग घटनाओं के बारे में लिखा जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म। जी।
तो मैंने उस आधार पर पत्रकारिता चालू कर दिया था और उन्नीस सौ इक्यानवे से जब मैंने इंटर की परीक्षा पास की थी, तभी से मैंने राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय विषयों के अलावा फील्ड रिपोर्टिंग का काम भी चालू कर दिया था।
जी जी। हम्म।
तो पत्रकार एक तरह से कहे कि मैं बहुत पहले बन गया था।
जी।
जब ग्रेजुएशन किया तो हुआ कि जब ग्रेजुएशन हो गया है और सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम देने में उस समय मेरी उम्र मुझे लगता है कि उन्नीस साल ही हुआ करती थी, कि दो साल का गैप है, तो मैंने कहा कि एक पत्रकारिता का भी डिप्लोमा या डिग्री का कोर्स कर लिया जाए, जो कि आपके व्यक्तित्व में या आपका जो प्रोफाइल है उसको स्ट्रॉन्ग करेगा।
अच्छा अच्छा। हम्म। अच्छा।
तो इसलिए मैंने मास कम्युनिकेशन में पीजी डिग्री हासिल की।
हम्म। जी, यानी आपने जो बताया मुझे मुझे लगता है कि रुझान आपका शुरू से था कुछ लिखने का, कुछ पत्रकारिता की ओर कुछ काम करने का, वो आपने किया और जब आपको लगा कि तैयारी में जो समय है उसका मैं उपयोग करूं और आपने मास कम्युनिकेशन में एमए भी किया। जब परीक्षा दी और परीक्षा पास किया, उसके पश्चात जब आपकी पदस्थापना हुई तो किन जगहों पर योगदान दिया आपने?
दो वर्ष मैंने एक तरह से कहिए कि सिविल सर्विसेज क्लियर किया।
हम्म।
उन्नीस सौ अंठानवे का एग्ज़ाम भी मैंने क्लियर किया था, मेरा रैंक थोड़ा सा पीछे था।
अच्छा सर।
तो उस समय मैं उस सेवा के आधार पर केंद्रीय सचिवालय सेवा में मैंने नई दिल्ली में योगदान दिया था। और फिर उन्नीस सौ निन्यानवे सिविल सेवा के आधार पर जब मुझे भारतीय रेल यातायात सेवा प्राप्त हुआ तो प्रारंभिक प्रशिक्षण मसूरी में होने के बाद रेलवे संबंधित प्रशिक्षण के लिए मैं बड़ौदा गया, जहाँ पर कि रेलवे स्टाफ कॉलेज था।
जी।
अब नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ रेलवे है, वहाँ पर रेलवे मैनेजमेंट है, एन I R M. तो वहाँ से दो साल की ट्रेनिंग हुई। ट्रेनिंग के बाद मेरी पदस्थापना सदर्न रेलवे में हुई।
अच्छा।
सदर्न रेलवे में मैंने, सदर्न रेलवे का मुख्यालय जो है वो चेन्नई में है। चेन्नई में मैंने रिपोर्टिंग किया और वहाँ से फिर पोस्टिंग के सिलसिले में तिरुचिरापल्ली गया, तमिलनाडु में है तिरुचिरापल्ली। और फिर दूसरी पोस्टिंग मेरी सदर्न रेलवे में हुई पालघाट में।
अच्छा सर।
पालघाट केरल राज्य में है। तो इस तरह से दक्षिण भारत के दो राज्यों में मुझे काम करने का मौका मिला शुरुआती दिनों में।
हम्म।
उसके बाद फिर मैं नॉर्थ इंडिया में मेरी पदस्थापना हुई तो उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार, इन तीन राज्यों में मुझे काम करने का मौका मिला है रेलवे में।
जी, आपने अपने विभिन्न पदस्थापन के बारे में हमें बताया। फ़िलहाल आप विशेष सचिव हैं उद्योग विभाग बिहार सरकार में। अपने प्रांत की बात करूँगी, बिहार की बात करूँगी। क्या देखते हैं जो उद्योग धंधे की स्थिति है, क्या कहना चाहेंगे बिहार के संदर्भ में?
बिहार में उद्योग धंधे लगाने का बहुत ज़्यादा स्कोप है।
हम्म।
बिहार आप जानते हैं one of the most populous state है, जिसकी पॉपुलेशन डेंसिटी के हिसाब से देखा जाए तो भी हम लोग बहुत आगे हैं, मतलब दूसरे नंबर पर हैं और कुल जनसंख्या में भी हम लोग काफ़ी आगे हैं।
जी जी। हम्म।
तो मार्केट तो बिहार में है और बहुत बड़ा मार्केट है, क्योंकि कंज्यूमर्स जहाँ भी रहेंगे वहाँ पर मार्केट होगा और जहाँ पर भी मार्केट होगा वहाँ पर उद्योग धंधों का स्कोप होगा।
बिल्कुल सही। हम्म। बहुत सही।
तो मैं इसी सकारात्मक पृष्ठभूमि में विश्वास रखता हूँ, सकारात्मक भाव के साथ काम किए जाने पर विश्वास रखता हूँ कि जिस देश की अपने आप में तेरह करोड़ आबादी है, इस तेरह करोड़ आबादी की ज़रूरतों के लिए तो प्रोडक्शन होना ही है।
जी जी। हम्म। हम्म।
साथ ही बिहार का जो लोकेशन है आप देखेंगे, नेपाल से हम लोग बहुत करीब हैं, तो यदि नेपाल को एक्सपोर्ट होना है तो वो बिहार के रास्ते एक्सपोर्ट हो सकता है, तो वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा संभावनाएँ हैं। भूटान और जो पूर्वोत्तर भारत के साथ व्यापार है पूरे भारत का, उसके भी बिहार के माध्यम से होने की पूरी संभावना है।
हम्म।
इन सारी चीज़ों को एक्सप्लोर किए जाने की ज़रूरत है और इन सब के आधार पर यदि उद्योग धंधे किए जाएं, इस पूरे इलाके की हम लोग मानते हैं कि करीब साठ करोड़ लोगों के आवश्यकताओं की पूर्ति बिहार में प्रोडक्शन कर करके आप कर सकते हैं, जिसमें एक्सपोर्ट टू बांग्लादेश है, एक्सपोर्ट टू भूटान है, एक्सपोर्ट टू नेपाल है, पूर्वोत्तर भारत के सारे लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति है।
हम्म। बहुत अच्छे तरीके से बताया आपने। हम्म। अच्छा। हम्म। बिल्कुल सर।
तो इन सबको आप माइंड में रख करके इन सबको अपना टारगेट कंज्यूमर मानते हुए आप बिहार में उद्योग धंधा कर सकते हैं।
हम्म। सर, आपने जिक्र किया कि क्या संभावनाएं हैं हमारे प्रांत में, हमारे इस राज्य में, और काफ़ी हैं। अ, अब मैं ये जानना चाहूँगी, जो युवा उद्यमी हैं, बहुत सारे विचार होते हैं उनके पास, नए आइडियाज़ होते हैं जिसको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत होती है, पर कई सारी परेशानियां भी उसके साथ और रिस्क लेने में एक डर सा, एक भय सा भी होता है। सरकार नए स्टार्टअप्स के लिए क्या योजनाएं लेकर आई है, उसके बारे में हमें बताएं हमारे दर्शकों को।
जी, बिहार सरकार की ओर से युवाओं को रोज़गार देने के लिए जो कुछ प्रमुख कार्य हो रहा है उसमें तो एक है मुख्यमंत्री उद्यमी योजना।
जी।
आपको मालूम होगा मुख्यमंत्री उद्यमी योजना जो है वह उद्योग विभाग की फ्लैगशिप योजना है, जिसके तहत पिछले साल हम लोगों ने सोलह हज़ार नए युवा अभ्यर्थियों का चयन किया है, लाभुकों का चयन किया है।
हम्म।
इस योजना के तहत सबको 10-10 लाख की राशि दी जा रही है, जिसमें 50% राशि जो है वह सब्सिडी के रूप में है और 50% राशि लोन के रूप में है।
जी। जी।
यह लोन भी तीन सेगमेंट के लिए ब्याज मुक्त है और जो मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना है उसमें एक प्रतिशत की दर पर ब्याज लगना है और जो ऋण की राशि है उसको चौरासी बराबर किस्तों में वापस की जानी है।
हम्म। जी जी।
तो नए उद्योगों के लिए और नए उद्यमियों के विकास के लिए अपने आप में एक बहुत बड़ी योजना सरकार की है, जिसके तहत हम लोगों ने सोलह हज़ार नए उद्यमी सृजित किए हैं, बनाए हैं यहाँ पर बिहार में, और इन सबको करीब करीब प्रथम किस्त जो है वह जारी कर दी गई है, जिसमें वो मशीनरी खरीदेंगे और उसको इंस्टॉल करेंगे और द्वितीय किस्त में विभाग की ओर से उनको वर्किंग कैपिटल प्रदान किया जाएगा।
हम्म। जी। वो दे जा दी जा चुकी है। हम्म। जी जी।
तो बड़ी मात्रा में नए उद्यमी हम लोगों ने मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत क्रिएट किए हैं।
हम्म।
और सबसे एक और अच्छी बात है इस योजना के तहत कि अलग समाज के विभिन्न वर्गों के लिए अलग अलग नाम से योजनाएं चलाई गई है, जैसे मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना, मुख्यमंत्री अति पिछड़ा वर्ग उद्यमी योजना, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना, महिलाओं का विशेष ख्याल रखा गया।
अच्छा। हम्म।
तो एक और योजना है हमारी मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना।
अच्छा। हम्म हम्म।
इन सभी योजनाओं के तहत हम लोगों ने लाभुकों का चयन किया है और उनको सहायता प्रदान की जा रही है। तो यह एक बड़ी योजना है हमारी।
जी।
इसके अलावा बिहार सरकार की जो नई स्टार्टअप नीति है वह 2022 में लॉन्च की गई है, फिर से कैबिनेट से पास हुआ है, जिसमें हम लोग 10 लाख तक की कैपिटल फंडिंग कर रहे हैं, सीड फंडिंग कर रहे हैं नए उद्यमियों को।
हम्म।
वो अपना प्रोजेक्ट ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं। अभी हमारा पोर्टल जो है वह खुला हुआ है, बिहार स्टार्टअप का जो पोर्टल है वह खुला हुआ है।
हम्म।
उसकी जांच हमारे अधिकारी करेंगे और जो भी आइडियाज़ युवाओं के जो अच्छे आइडियाज़ होंगे उनको हम लोग उसमें इनकॉर्पोरेट करेंगे इनकॉर्पोरेट करेंगे और फिर उनको उसका लाभ मिलेगा।
जी।
उस योजना में हम लोगों ने फैसला किया है कि जो नए उद्यमी होंगे उनको पटना में कार्यालय स्पेस भी विभाग की ओर से निःशुल्क उपलब्ध कराया जाएगा सीमित अवधि के लिए।
हम्म। अच्छा।
इसके लिए एक स्टार्टअप टावर भी हम लोग तैयार कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं।
जी जी। हम्म। बहुत बढ़िया।
तो जो भी नए उद्यमी होंगे उनको एक ही जगह पर ढेर सारे ऑफिसर्स रहेंगे तो सारे उद्यमी जो हैं आपस में मिल बैठ करके भी अपने आइडियाज़ को और बेहतर कर सकते हैं, नए फील्ड को एक्सप्लोर कर सकते हैं।
हम्म। एक्सप्लोर कर सकते हैं। हम्म।
ये भी पर्पस है कि सबको एक साथ जोड़ करके रखा जाए, सबको एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाए।
बहुत सही। लाया जा सके।
तो यह एक महत्वाकांक्षी योजना है।
जी।
उद्योगों के विकास के क्षेत्र में विभाग की ओर से भी नई लेदर और टेक्सटाइल पॉलिसी भी बनाई गई है बिहार की ओर से।
अच्छा सर। हम्म।
जो बिहार की जो टेक्सटाइल और लेदर पॉलिसी है वह उसमें 10 करोड़ तक का कैपिटल सब्सिडी का प्रावधान किया गया है। भारत में ऐसी इतनी अच्छी पॉलिसी जो है वह कहीं नहीं है जितनी कि बिहार ने बनाई है।
जी।
और पर्पस वही है कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट जो है वह बिहार की ओर आकर्षित किया जाए।
बिल्कुल सही।
जो लोग लेदर और टेक्सटाइल के क्षेत्र में लगे हुए हैं, या जैसा कि मैंने कहा कि बिहार में प्रोडक्शन कर करके आप 60 करोड़ के पॉपुलेशन को अपना मार्केट बना सकते हैं, अपना सामान उनको बेच सकते हैं, तो उनको एक्सप्लोर करने के लिए यहाँ आ सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल सही। हम्म।
तो इसके लिए सरकार की ओर से बनाया गया है।
जी जी।
नए उद्यमियों के लिए हम लोग एक और बड़ा काम करते हैं, वो है उनका सही ढंग से मेंटरिंग करना।
बिल्कुल सर।
इसके लिए विभाग की ओर से इंक्यूबेशन सेंटर बने हुए हैं।
अच्छा।
एक इंक्यूबेशन सेंटर हमारा गांधी मैदान में उद्योग भवन है, वहाँ पर बना हुआ है जीरो लैब, जिसमें उद्योग विभाग और आईआईटी पटना इन दोनों के आपसी तालमेल के साथ एक इंक्यूबेशन सेंटर काम करता है, जहाँ पर कि लोगों को उद्योग के ए से लेकर कर करके उद्योग की सफलता के जेड तक पहुँचाने की क्या कार्यनीति हो सकती है उसके बारे में बताया जाता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जीरो लैब का मतलब है कि स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो।
शुरुआत से आप बताते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल, जीरो से स्टार्ट कर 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 करके हम लोग बताते हैं कि कहाँ से आप कैपिटल की व्यवस्था कर सकते हैं, कहाँ से लेबर की व्यवस्था कर सकते हैं, मार्केटिंग के लिए क्या कर सकते हैं, अपने मार्केट को और नई संभावनाओं से जोड़ने के लिए क्या कर सकते हैं, शेयर मार्केट में एनलिस्टिंग यदि होनी है किसी फर्म को उसके लिए क्या कर सकते हैं।
बहुत बढ़िया। हम्म। जी।
ये सारी सुविधाएं जो है जीरो लैब के माध्यम से हम लोग प्रदान करते हैं।
सर, आपने बहुत विस्तार से बताया कुछ योजनाओं के बारे में। जैसे वित्त की सुविधा बहुत अहम होती है जब हम शुरुआत करते हैं किसी भी उद्यम की, तो क्या-क्या विशेष सुविधाएं अवेलेबल हैं जिसका फ़ायदा हमारे युवा उद्यमी ले सकते हैं?
मैं सबको कहता हूँ कि बैंकिंग को अपने जीवन का हिस्सा बनाइए।
जी।
बैंकिंग गतिविधियों में जो गार्जियन हैं उनके लिए भी है कि अपने बच्चों को कम उम्र से ही बैंक में आने जाने की आदत लगवाइए।
हम्म।
बैंक से कौन-कौन सी सुविधाएँ मिलती हैं इसके बारे में जानकारी, संक्षिप्त जानकारी ही सही सबके पास होनी चाहिए।
हम्म। होनी चाहिए।
उसी तरह से निवेश क्या होता है और निवेश के क्या फ़ायदे हैं, इसकी जानकारी भी सबको होनी चाहिए।
जी।
तो बैंकों के द्वारा फाइनेंस की सुविधा उद्यमियों को उपलब्ध कराई जाती है और यह कई योजनाओं के तहत उपलब्ध कराई जाती है। सबसे अच्छी सुविधा जो बैंकों द्वारा, बैंक के माध्यम से आप ले सकते हैं वो है पीएमईजीपी की सुविधा। प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के तहत जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वहाँ पर 50 लाख तक का लोन लिया जा सकता है पीएमईजीपी के तहत।
हम्म। अच्छा।
यह इसमें सब्सिडी का भी प्रावधान है गवर्नमेंट की ओर से।
हम्म।
तो यह है। और सर्विस सेक्टर में यदि कोई काम चालू करना चाहता है तो उनको 20 लाख तक का लोन जो है वह पीएमईजीपी योजना के तहत प्राप्त होता है। इसी तरह से एक और योजना है अभी, वह है पीएमएफएमई योजना। यह खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में जो इकाइयाँ कार्यरत है या जो कोई नया उद्यमी फूड प्रोसेसिंग की इंडस्ट्री लगाना चाहता है, उनको जो है यदि वो कोई लोन लेते हैं, क्रेडिट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है जिसके तहत 10 लाख तक की जो सब्सिडी है वह प्रदान की जाती है पीएमएफएमई के तहत।
अच्छा। हम्म। जी। जी, जी।
प्रधानमंत्री बुनकर योजना है, उसके तहत लोन लिया जा सकता है। मुद्रा स्कीम है जिसके तहत लोन लिया जा सकता है।
बिल्कुल सर। हम्म।
देखिए, होता क्या है कि लोन लेने की प्रक्रिया में बैंकों के साथ तालमेल होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए सबसे ज़रूरी है कि बैंकों के कार्य करने की प्रणाली को हम लोग समझें, जानें। और कई बार लोग आते हैं, बोलते हैं कि बड़ी रकम का लोन हमको चाहिए, लेकिन बैंकिंग व्यवस्था में या किसी भी व्यवस्था में अपनी क्रेडिबिलिटी आदमी को खुद बनानी पड़ती है, अपना सिविल स्कोर खुद क्रिएट करना पड़ता है।
जी। हम्म। दिखानी पड़ती है, सही कहा। हम्म। जी, जी।
तो जिस व्यक्ति का सिविल स्कोर जितना ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा, जिस कंपनी का सिविल स्कोर जितना ज़्यादा बढ़िया रहेगा, उसको उतना ज़्यादा लोन प्राप्त होता है।
हम्म।
तो यदि लोन की आवश्यकता है और प्रारंभ में बड़ा लोन न मिल पा रहा हो, तो मैं युवाओं से खास करके अपील करना चाहूँगा कि आप छोटा लोन लेकर कर करके कुछ अपना पैसा लगा कर करके, कुछ अपने रिश्तेदारों का पैसा लगा कर कर करके छोटा ही उद्यम चालू कीजिए और फिर बैंकों से संपर्क स्थापित कीजिए, बैंक के माध्यम से आप लोन लीजिए।
जी।
इस तरह से जब आप एक लोन को रीपे कर देते हैं तो आपके लिए उससे दुगनी राशि का लोन लेने का रास्ता खुल जाता है।
जी। हम्म, आसान हो जाता है। बिल्कुल सर। हम्म।
तो जो विस्तार की जो प्रक्रिया है वो धीरे-धीरे होती है। आप चाहेंगे कि रातों रात हम एक कोई बड़ी कंपनी, 100 करोड़ की कंपनी खोल लें, तो वह संभव नहीं है।
हम्म।
लेकिन पचास हज़ार का रुपए का निवेश करके एक छोटा सा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डालना और फिर उसको धीरे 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 विस्तारित करते जाना और जो भी लोन ले उसको रीपे करते हुए अपने सिविल स्कोर को स्ट्रॉन्ग करते जाना ज़्यादा बेहतर विकल्प है, जिस पर कि लोगों को विचार करने की ज़रूरत है। और मुझे लगता है कभी-कभी कि यह रास्ता ज़्यादा पावरफुल है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है।
जी, जी। हम्म। सही कहा आपने, क्योंकि जब हम बड़ी राशि से शुरुआत करना चाहते हैं और जब पैसा हमें नहीं मिलता है तो हमें लगता है कि हम ये काम कैसे करेंगे। पर आपने बहुत अच्छा रास्ता बताया कि अगर आप छोटी राशि भी आपको मिल रही है, आप शुरुआत ज़रूर करें, अ, क्योंकि उसके पश्चात आप खुद भी मनी क्रिएट कर सकते हैं। जब आपका बिजनेस ग्रो करता है तो एक तो लोन की सुविधाएँ भी मिलना ज़्यादा संभव हो पाता है बैंकों के माध्यम से और अन्य फाइनेंस की जो स्कीम्स हैं उसके थ्रू। इसके अलावा आप अपने बिजनेस को भी जब ग्रो करते हैं तो पैसा खुद ब खुद आना भी शुरू हो जाता है। तो एक अच्छी कोशिश हमारे जो युवा उद्यमी हैं वो कर सकते हैं। मैं थोड़ा मार्केटिंग के बारे में भी आपसे जानना चाहूँगी, क्योंकि <clears throat> जो भी उत्पाद बनते हैं, आ, हम मैन्युफैक्चर करते हैं, तो बड़ा ज़रूरी होता है कि उसकी सही मार्केटिंग भी हो और उपभोक्ता तक हम उसे पहुँचा भी सकें। क्या सरकार यहाँ भी मदद करती है?
जी, छोटे उद्यमियों को बाज़ार दिलाने में हमारी भूमिका होती है और हम लोग अपने स्तर पर उनको तरह तरह की प्रदर्शनियों में, व्यापारिक मेलों में भागीदारी के लिए आमंत्रित करते हैं।
हम्म। जी। अच्छा। हम्म, हम्म।
विभाग द्वारा अलग अलग स्थानों पर मेलों का आयोजन किया जाता है। जैसे अभी उद्योग विभाग द्वारा भोपाल में एक मेला लगाया गया, उससे पहले हैदराबाद में हम लोगों ने मेला लगाया था।
जी।
तो बिहार के जो हस्तशिल्पी हैं, बिहार के जो बुनकर हैं, बिहार के जो कढ़ाई का काम करते हैं, बिहार में जो करते हैं, या बाकी और कोई किसी प्रकार के जो छोटे उद्यमी हैं, उनके उत्पादों की प्रदर्शनी हम लोग लगाते हैं, जिसमें उनको प्रदर्शनी के साथ साथ बाज़ार की सुविधा भी उपलब्ध होती है।
हम्म। जी।
इसके अलावा विभाग की ओर से कुछ महत्वपूर्ण स्थानों पर शोरूम भी चलाए जाते हैं। जैसे पटना में एक खादी मॉल है और एक हैंडलूम हाट है, ये दोनों है।
अच्छा। हम्म। बिल्कुल सर।
यहाँ पर भी जो बिहार के बुनकर हैं और बिहार के जो हस्तशिल्प कलाकार हैं, उनके उत्पादों की प्रदर्शनी लगाई जाती है और उपभोक्ताओं के लिए यानी कस्टमर्स के लिए बिक्री की जाती है वहाँ पर।
अच्छा।
नई दिल्ली में भी एक बिहारी एम्पोरियम है और पटना के मौर्य लोक में एक बिहारी एम्पोरियम है। तो इन सभी जगहों पर हम लोग हस्तशिल्पियों को और जो क्राफ्ट्समैन हैं उनके लिए बाज़ार की सुविधा उपलब्ध कराते हैं।
हम्म। जी।
इसके अलावा बाकी लोगों को अपना बाज़ार खुद खोजना पड़ता है, या इस क्षेत्र में भी जो लोग हैं यह एक बहुत छोटा सा हिस्सा होता है उनके कुल कारोबार का।
बिल्कुल सर। हम्म।
तो मार्केटिंग पर काम करना जो है एक बहुत ज़रूरी हिस्सा है उद्यम का।
जी।
और डेफिनेटली मैं तो यही कहूँगा कि जो आदमी मार्केटिंग की जो स्किल है अपना, वो जितना ज़्यादा डेवलप करेगा और जितनी जल्दी डेवलप करेगा, उनको अपने विकास की जो गति है उनकी, वह ज़्यादा तेज़ होगी।
हुँ। जी, जी। आपने ज़िक्र किया कि किस तरह से जो छोटे उद्यमी हैं या जो कलाकार हैं, जो काम कर रहे हैं, अपने घरों में ही कुछ उत्पादन कर रहे हैं, उनको आप किस तरह से बाज़ार मुहैया कराते हैं। क्या सरकार उनके संगठन पर भी काम कर रही है? जैसे संगठित होकर जब हम काम करते हैं तो हमारे लिए आसान हो जाता है।
जी। बिहार सरकार में जो छोटे उद्यमी हैं और जो छोटे कारीगरों को एक साथ संगठित करने के लिए जीविका समूहों का निर्माण किया जाता है।
हुँ। हुँ।
ग्रामीण
अच्छा।
ग्रामीण विकास मंत्रालय की ओर से, विभाग की ओर से वह काम किया जाता है और जीविका समूहों के द्वारा काम किया, मन समूह में कलाकारों को बना कर कर करके उनको मार्केटिंग प्रदान किया जाता है।
जी, जी। हुँ।
और जो जीविका समूह है उनके द्वारा भी तरह तरह के मेलों का आयोजन किया जाता है और उन मेलों में उनको बाज़ार हम लोग प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा एक और स्कीम जो आजकल चल रही है वो है क्लस्टर योजना, यानी कि किसी उद्योग को चलाने, माने किसी एक स्थान विशेष पर एक ही प्रकार के कई लोग एक ही एक ही प्रकार का काम करते हैं।
जी, जी।
मतलब कि किसी एक जगह पर तीस या चालीस लोग एक ही प्रकार का काम करते हैं, तो वहाँ पर क्लस्टर आधारित औद्योगिक सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए उद्योग विभाग काम करती है।
हुँ। अच्छा।
इसमें होता यह है कि कोई भी ऐसी सुविधा जो कि समूह को ज़रूरी हो, जैसे छोटे-छोटे जो उद्यमी हैं वो कोई बड़ी मशीन नहीं खरीद पा रहे हैं या कोई नया बड़ा प्रोसेसिंग सेंटर स्थापित नहीं कर पा रहे हैं, बाकी काम कर ले रहे हैं लेकिन प्रोसेसिंग नहीं कर पा रहे हैं।
जी। हुँ। जी, जी।
जैसे आप बुनकरों को ले लीजिए कि उनको डाई हाउस की स्थापना में बहुत ज़्यादा पूंजी का खर्चा होता है और इंडिविजुअली वो कर पाने में सक्षम नहीं है, तो फिर सरकार की ओर से क्लस्टर विकास योजना के तहत सामूहिक सुविधा जो है वह उपलब्ध कराई जाती है।
हुँ। जी। हुँ। जी, जी। इस तरीके से फ़ायदा भी होता है अगर संगठित होकर जब कार्य करते हैं और आपने बहुत अच्छे से उदाहरण देते हुए बताया कि किस तरह जो बड़ी ज़रूरतें हैं अगर आप अकेले नहीं कर सकते हैं तो संगठित होकर के भी इन सारी सुविधाओं का फ़ायदा अपने उद्योग के लिए बिल्कुल कर सकते हैं।
बिल्कुल।
कुछ और बातों की जानकारी आपके माध्यम से आज दर्शकों को देना चाहूँगी। मैं ज़िक्र करूँगी उद्योग मित्र और उद्योग संवाद, इन दोनों चीज़ों के बारे में जो उद्योग विभाग की एक पहल है, विस्तार से बताएँ इस बारे में।
उद्योग संवाद तो उद्योग विभाग की पत्रिका है जो कि तीन महीने पर एक बार प्रकाशित की जाती है।
अच्छा।
इस पत्रिका में जो योजनाएँ हैं उद्यमियों के विकास के लिए, उद्योगपतियों को सहायता प्रदान करने के लिए या युवाओं या उद्यम लगाने के लिए क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता होती है, इन सब के संबंध में हम लोग आलेख प्रकाशित करते हैं। नए उद्यमी क्या कर रहे हैं और किस तरह से सफलता की नई कहानी गढ़ रहे हैं, इन सबको हम लोग उस पत्रिका में शामिल करते हैं।
अच्छा। हुँ।
उद्योग मित्र हमारा हेल्पलाइन है, एक तरह से कह सकते हैं।
जी, जी।
इसका कार्यालय पटना के बोरिंग रोड में इंदिरा भवन में स्थित है। यहाँ पर हम लोग उद्यमियों की काउंसलिंग करते हैं कि किस तरह से वह केंद्र सरकार और राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाओं का लाभ उठा सकते हैं।
अच्छा।
तो यदि आपको विभिन्न योजनाओं के बारे में या किसी भी योजना के बारे में पूर्ण जानकारी हासिल करनी है तो उद्योग मित्र में आ सकते हैं।
हम्म।
इस तरह से इंदिरा भवन में हम लोग का एस I P B भी है, स्टेट इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड, यानी कि बड़े उद्यम लगाने पर हमको कौन-कौन सी सुविधाएं मिलेंगी उसके बारे में जानकारी उद्योग मित्र के माध्यम से हम लोग प्रोवाइड करते हैं। बेसिकली हम लोगों ने एक बहुत अच्छा सिस्टम कर रखा है, सिंगल विंडो सिस्टम, यानी बिहार में कोई बड़ा निवेश यदि करना चाहता है तो उसको अलग-अलग विभागों में जाने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि तमाम तरह के क्लियरेंस के लिए नोडल एजेंसी जो है वह उद्योग विभाग होगा।
अच्छा। हम्म। हम्म।
एक बार आपने उद्योग विभाग में आवेदन दे दिया एस I P B के माध्यम से कि हम बिहार में उद्योग लगाना चाहते हैं, तो जितने भी दूसरे विभाग हैं उनका क्लियरेंस जो है वो आपको एक ही पोर्टल के माध्यम से प्राप्त हो जाएगा, ताकि इधर उधर ज़्यादा दौड़ने की ज़रूरत किसी को न पड़े।
बहुत बढ़िया। हम्म। जी। और एक अच्छी कोशिश मैं कहूँगी क्योंकि जब आप इन्वेस्टमेंट के लिए आते हैं और आपको परेशानियाँ होती हैं तो फिर आप आगे नहीं बढ़ते हैं, और एक सिंगल विंडो जैसे आपने कहा तो बहुत सारी परेशानियों का हल वहीं पर निकल आता है और तब हम उम्मीद कर सकते हैं कि हमारे राज्य में भी ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो, जो कल कारखाने हैं वो ज़्यादा मात्रा में आए, लोग आएँ और इस तरह से हमारे जो लोग हैं उन्हें रोज़गार भी हम मुहैया करा सकें।
बिल्कुल।
मैं कौशल निर्माण के बारे में भी जानना चाहूँगी क्योंकि कहीं ना कहीं उद्योग और कौशल विकास ये बातें जुड़ी हुई होती हैं, उसका हम उपयोग कर सकते हैं। इस ओर कोई योजना अगर चल रही है जिसका फ़ायदा हमारे दर्शक उठा सकते हैं, ज़रूर बताएं।
देखिए, युवाओं को प्रशिक्षित करने के लिए सरकार द्वारा लगातार कोशिश होती रहती है।
जी।
जो राजकीय पॉलिटेक्निक है वहाँ पर तो हम लोग तकनीकी पढ़ाई कराते ही हैं।
बिल्कुल सर।
इसके अलावा जो कौशल विकास से संबंधित छोटे-छोटे कोर्स जो हैं वह कराए जाते हैं।
हम्म।
उद्योग विभाग द्वारा हम लोगों ने ट्रेनिंग पर अभी जो नई स्कीम जैसे हम लोगों ने बनाई है लेदर एंड टेक्सटाइल पॉलिसी का, उसमें एक प्रावधान रखा है कि यदि किसी का स्किल डेवलपमेंट के लिए कोई काम, कोई कंपनी काम करती है तो उनको हम लोग सब्सिडी प्रदान करेंगे अपनी ओर से।
हम्म। अच्छा।
तो यह एक हम लोग करते हैं।
हम्म।
दूसरा, मैंने कहा कि कौशल विकास के लिए जो भी नया स्टार्टअप चालू करना चाहता है या कोई भी फर्म चालू करता है तो हम लोग इंक्यूबेशन सेंटर चलाते हैं। इसी तरह से मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के तहत जितने भी लाभुक हुए उन सब का प्रशिक्षण जो है पंद्रह दिन का प्रशिक्षण हम लोगों ने प्रदेश के रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट में, जैसे चंद्रगुप्ता इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में, आईआईटी गया में, इन सब जगहों पर सबका प्रशिक्षण करवाया गया पंद्रह दिन का कि आप उद्योग के बारे में पूरी जानकारी हासिल कर लें, उसके बाद इस क्षेत्र में प्रवेश करें।
जी। हम्म। अच्छा, अच्छा। हम्म। बहुत अच्छा।
तो इससे उनको उद्यमिता के बारे में अच्छी खासी जानकारी हासिल हो गई।
जी, जी। जी।
पीएमईजीपी कार्यक्रम में भी इस बात का ध्यान रखा जाता है कि जिनको भी लोन मुहैया कराया जा रहा है, दिया जा रहा है, उनका पहले एक प्रशिक्षण कार्यक्रम करा लिया जाए, उद्योग के बारे में उनको अच्छे से जानकारी दे दी जाए, उसके बाद उनको लोन सैंक्शन किया जाए।
ख्याल रखा जाता है। हम्म। हम्म। महिलाओं से जुड़ी हुई जो योजना है उसमें आपने जिक्र किया मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना के बारे में। इसके अलावा भी क्या कोई विशेष सुविधा मिलती है अगर कोई महिला उद्यमी के तौर पर आगे आना चाहती है तो?
नहीं, उद्यमिता के मामले में और कोई विशेष सुविधा महिलाओं के लिए तो मुझे मेरी जानकारी में भी नहीं आ रही है।
हम्म।
किसी किसी योजना में हमको लगता है कि स्टार्टअप पॉलिसी में कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स उसमें दिए गए हैं, प्रोविज़न दिए गए हैं।
जी। बेनिफिट्स दिए जाते हैं। जी, जी। अगर आप महिला उद्यमी हैं तो कुछ अतिरिक्त सुविधाएं भी ये जो विभिन्न योजनाएं हैं उसके तहत प्रदान की जाती है।
जी।
बहुत विस्तार से आपने बताया उद्योग विभाग की जो विभिन्न योजनाएं चल रही हैं और ख़ास करके जो हमारे युवा उद्यमी हैं, जो महिला उद्यमी हैं या कोई भी व्यक्ति जो उद्योग के क्षेत्र में आना चाहता है और जिसके मन में बहुत सारे सवाल हैं कि मैं कैसे कदम आगे बढ़ाऊं, उसके बहुत सारे सवालों का जवाब आज आपने अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से दिया है।
की जाती है।
इसके साथ ही आपके व्यक्तित्व का जो दूसरा पक्ष है, मैं कुछ किताबें आपके साथ देख रही हूँ। आप लगातार लिखते रहते हैं, एक प्रशासन का क्षेत्र जहाँ बहुत बड़ी जिम्मेदारी आप पर है, उसके अलावा आपकी लेखनी लगातार आप कार्य करते रहे हैं। कुछ कविता संग्रह आपने प्रकाशित किए हैं, उसके बारे में हमें बताएं। अब आपके व्यक्तित्व का ये दूसरा पहलू।
<laughs> नहीं, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
लिखने का काम तो प्रशासन में आने से पहले से मैं कर रहा हूँ।
जी, जी, बताया आपने।
तो हाँ, उस उस दौरान मैंने किताबें तो नहीं लिखी थी, लेकिन कई समाचार पत्रों के विशेषांक मैंने प्रकाशित करवाए थे।
हम्म। अच्छा।
<coughs> अभी हाल में हमारी दो कविता संग्रह प्रकाशित हुई। एक तो तीन साल पहले हुई थी प्रकाशित, उसका नाम था अप डाउन में फंसी ज़िंदगी, और एक इस वर्ष प्रकाशित हुई है जिसका नाम है लॉकडाउन में फंसी ज़िंदगी।
हम्म। जी।
तो वो दोनों ज़िंदगी के फंसने की ही से जुड़ी हुई कविताएं हैं दोनों में, ठीक है।
जी।
अप डाउन में फंसी ज़िंदगी इसलिए था कि वो रेल वे में जीवन व्यतीत करते हुए जो अनुभव मुझे हुए, तो अधिकांश कविताएं उससे रिलेटेड थीं, इसीलिए उस संग्रह का नाम अप डाउन, क्योंकि अंग्रेज रेलवे सिस्टम में आप जानती हैं कि अप और डाउन <laughs> जी जी जी, हम लोग अप और डाउन में ही हमेशा बात करते हैं कि ट्रेन अप में जा रही है या डाउन में आ रही है, ठीक है।
हम्म। क्या बात है। हम्म। हम्म। एक्सप्रेस चलती है, आप एक्सप्रेस और डाउन इस बहुत बढ़िया। हम्म। <laughs> जी, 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 जी।
तो जो रेलवे के लोग होते हैं सबको मंजिल पर पहुंचाते हैं और उनकी मंजिल तो कुछ होती नहीं है।
हाँ। हम्म।
पता चला कि बस एक कुछ दूर तक अप में गए और फिर वहाँ से डाउन में वापस आ गए।
<laughs> बढ़िया।
तो ज़िंदगी जो है अप और डाउन के बीच फंसी रहती है।
<laughs> जी।
लॉकडाउन के समय में एक दूसरा रूप हम लोगों ने देखा, कोरोना के चलते हमारी ज़िंदगी का दूसरा रूप ले रहा था।
बिल्कुल सर, हम सभी ने महसूस किया।
जी, तो उस समय चूँकि दफ्तर जाने की आवश्यकता नहीं थी और पूरे न रेलवे में उस समय की बात है कि ई ऑफिस सिस्टम लागू हो गया था।
हम्म।
तो ई ऑफिस सिस्टम लागू हो जाने के कारण सारा काम हम लोग घर से कर रहे थे।
जी।
तो जो कविताएं मैंने लिखी लॉकडाउन के समय, उसको इस संग्रह का हिस्सा बनाया, लॉकडाउन में फंसी ज़िंदगी।
हम्म।
और इसी दौरान मैंने मोटिवेशन की भी दो किताबें लिखी, एक अप दीपो भव लिखा और एक खिलाड़ियों के जीवन से हम लोग क्या सीख सकते हैं, तो टोक्यो ओलंपिक उस समय हो रहा था, तो टोक्यो ओलंपिक के खिलाड़ियों की प्रेरक कहानियाँ।
अच्छा, तो इस तक हम्म। जी सर। हम्म। बहुत बढ़िया। आज बिहार बिहान में हमने आमंत्रित किया है श्री दीपक कुमार, विशेष सचिव उद्योग विभाग बिहार सरकार को। और सर, हम आपकी कविताओं का जिक्र कर रहे थे जो आपने लिखी है। कोई एक ऐसी कविता जो आपके दिल के करीब हो, हमारे दर्शकों को सुनाना चाहेंगे? मौके का फ़ायदा मैं ज़रूर उठाऊंगी, सुनाए हमें।
वैसे तो हाँ, वैसे तो इधर मैंने मोटिवेशनल स्पीचेस, हाँ, मोटिवेशनल बुक लिखी थी, अप दीपो भव।
जी। लिखे हैं आपने। हम्म, हमारे दर्शकों को दिखाना चाहेंगे।
अप दीपो भव एक पुस्तक मैंने लिखी है, ठीक है, जिसमें हमने बताया कि जीवन को कैसे जीना चाहिए।
अच्छा। जी जी।
और मैंने जिक्र किया अभी कि एक टोक्यो ओलंपिक के खिलाड़ियों से हम लोग क्या सीखते हैं, तो यह पुस्तक भी, जी हाँ, ये दोनों पुस्तकें इस साल प्रकाशित हुई हैं।
अच्छा। बिल्कुल सर, ये आपकी दूसरी किताब आई। हम्म, और दोनों ही मोटिवेशनल स्टोरीज़ हैं जिससे जीवन जीने की कला हम सीख सकते हैं।
जी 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 बिल बिल्कुल।
जो आपके अनुभव हैं उसको संजोया है आपने इन किताबों में। कविता कौन सी आप हमें सुनाने वाले हैं? मैं देख रही हूँ आपके हाथ में किताब है आपकी, कविता संग्रह, सुनाएं।
जी, तो मैंने कहा कि लॉकडाउन के समय समय मिला तो हमने लेखनी का थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल किया है, उपयोग किया है।
जी जी। प्रयोग किया आपने।
समय मिलने का उपयोग हमेशा करना चाहिए आदमी को।
जी।
तो उसी समय की लिखी हुई एक कविता मैं सुना रहा हूँ।
हम्म। जरूर सर, सुनाएं।
कविता का शीर्षक है सदा उसी की जय है।
हम्म।
रुकती नहीं नदी की धारा, रुकता नहीं समय है। रुकती नहीं नदी की धारा, रुकता नहीं समय है, चलता रहे निरंतर जो भी, सदा उसी की जय है।
हम्म। बहुत बढ़िया।
रुकती नहीं नदी की धारा, रुकता नहीं समय है, चलता रहे निरंतर जो भी, सदा उसी की जय है। अकर्मण्य की हर राह है मुश्किल, अकर्मण्य की हर राह है मुश्किल, बैठे बैठे मिले न मंजिल। अकर्मण्य की हर राह है मुश्किल, बैठे बैठे मिले न मंजिल, गहरे पानी में जो उतरे, पार उसका जाना तय है।
जी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
चलता रहे निरंतर जो भी, सदा उसी की जय है। और आगे की पंक्तियां हैं कि अज्ञान बढ़ाए मन का बोझा, यदि आपके पास ज्ञान की कमी है तो उससे मन के बोझ को हम लोग बढ़ाते चल चले जाते हैं ना।
हम्म।
तो अज्ञान बढ़ाए मन का बोझा, मूर्ख बनाए पंडित ओझा। अज्ञान बढ़ाए मन का बोझा, मूर्ख बनाए पंडित ओझा। गुरु का सदज्ञान मिले जब, गुरु का सदज्ञान मिले जब, बचता नहीं संशय है, चलता रहे निरंतर जो भी, सदा उसी की जय है। और आगे है कि छल करने को बनता भोले, जो दूसरे को छल करने के लिए भोला बनता है, कि जो छल करने को बनता भोले, सत्य जान असत्य जो बोले।
बहुत बढ़िया। जी। हम्म। जी जी।
छल करने को जो बनता भोले, सत्य को जान असत्य जो बोले, बल के मद में निर्बल को रौंदे, कि बहुत ज़्यादा बल है और हमको घमंड हो गया है, तो बल के मद में निर्बल को रौंदे, होता उसका क्षय है।
जी। हम्म।
चलता रहे निरंतर जो भी, सदा उसी की जय है।
वाह!
चलता रहे निरंतर जो भी, सदा उसी की जय है।
सदा उसी की जय है। बहुत कुछ कहा है आपने अपनी इस कविता में और जब मैं पंक्तियाँ सुन रही थी, दो चीज़ें मुझे नज़र आई। एक तो आपने जीवन की सच्चाई कही कि अगर आपको जय हासिल करनी है, विजय हासिल करनी है तो सदा आपको चलते रहना है, तभी जो सफलता है वो आपके चरण चूमेगी। इसके अलावा आपने कुछ और भी कहा है कि जो विसंगतियाँ हैं, जैसा हम करते हैं, जो छल भाव हम मन में रखते हैं, उसके बारे में भी आपने कहा है अपनी पंक्तियों के माध्यम से और दोनों का बड़ा सुंदर समावेश भी किया है।
जी, एक और जी जी प्रेरणास्पद कविता है कि डर के आगे जीत है।
कुछ नया लिख रहे हैं क्या? और सुनाना चाहेंगे? सुनाएँ, सुनाएँ, सुनाएँ। जी।
ओ पथिक रुको नहीं, ओ पथिक रुको नहीं, ओ पथिक झुको नहीं, ओ पथिक रुको नहीं, ओ पथिक झुको नहीं, जब तलक घर ग्राम था तब तक ही आराम था।
हम्म। रुको नहीं।
घर गांव में हम लोग रहते हैं तभी तक आराम था, जब हम पथिक बन गए तो अब चलना है।
जी।
कि जब तलक घर ग्राम था तब तक ही आराम था, नई मंजिल की चाह में अब तुम हो राह में, नई मंजिल की चाह में अब तुम हो राह में, इस राह में कहीं फूल हैं, कहीं तृण हैं, कहीं शूल हैं।
हम्म।
इस राह में कहीं फूल हैं, कहीं तृण हैं, कहीं शूल हैं, घने जंगल और झाड़ हैं, पत्थर और पहाड़ हैं।
कहीं शूल है। हम्म।
घने जंगल और झाड़ हैं, पत्थर और पहाड़ हैं, कल कल करती नदी है, जो कि कल कल करती बह रही नदी और हमें पार करो कह रही नदी। आगे हवा बड़ी तेज है, आगे हवा भी बड़ी तेज़ है, मार्ग में नहीं कोई सेज है, माने आराम करने की कोई जगह नहीं है जी।
हम्म, बिल्कुल सर।
कि हवा भी बड़ी तेज़ है, मार्ग में नहीं कोई सेज है, फिर भी तुम रुको नहीं, फिर भी तुम रुको नहीं, फिर भी तुम झुको नहीं, रास्ता कठिन ज़रूर है, रास्ता कठिन ज़रूर है, मंजिल नहीं पर दूर है। रास्ता कठिन ज़रूर है, मंजिल नहीं पर दूर है, हौसलों को थाम लो, प्रकृति से पैगाम लो।
वाह!
हौसलों को थाम लो, प्रकृति से पैगाम लो, बिन थके बढ़े चलो, उत्साह संग बढ़े चलो।
प्रकृति से पैगाम लो। बहुत बढ़िया।
बिन थके चढ़े चलो, उत्साह संग बढ़े चलो, सुनापन बहुत डराएगा, रास्ता बहुत सताएगा।
हम्म। जी।
सुनापन बहुत डराएगा, यह रास्ता बहुत सताएगा, पर बात को यह जान लो, पर बात यह तुम जान लो, सीख अच्छी मान लो, डर के आगे जीत है, वह जीत जिससे तुम्हें प्रीत है। डर के आगे जीत है, वह जीत जिससे तुम्हें प्रीत है, ओ पथिक झुको नहीं, ओ पथिक झुको नहीं।
हम्म, जिससे तुम्हें प्रीत है। क्या बात है। हमारे जीवन की जो सच्चाई है और जब हम एक पथिक के रूप में अपने जीवन में आगे चलते रहते हैं तो क्या हो सकता है, क्या समस्याएँ आ सकती हैं, उसके लिए मुझे लगा आपकी जो ये कविता है एक दिशा निर्देश देती हुई कि जब तुम आगे बढ़े हो, जब इस रास्ते पर चल रहे हो तो कठिनाइयाँ आएंगी, जो परेशानियाँ हैं आएंगी, सुख भी आएंगे, दुख भी आएंगे, झुको नहीं, रुको नहीं, आगे बढ़ते चलो और अपने जीवन के लक्ष्य की ओर अग्रसर रहो। बहुत सुंदर पंक्तियाँ आपकी और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है आज की इस मुलाकात में। सबसे बड़ी बात कि मैं एक प्रशासनिक अधिकारी से मैंने बात किया जिसके पास योजनाओं की जानकारी थी, एक वज़न था कैसे देश को, कैसे राज्य को प्रगति के पथ पर ले जाना है, उद्योगों का कैसे विकास करना है। और आपका दूसरा पहलू, मैं एक कवि से भी मेरी मुलाकात हो रही है जिसके पास जीवन का बहुत सारा अनुभव है और उनको समेटा है आपने पंक्तियों में भी। हमारे जो युवा उद्यमी हैं उसे कुछ विशेष कहना चाहेंगे?
अभी कविताओं में जो मैंने कहा कि एक बार जब आप चलने की ठान लेते हैं, बेसिकली ये इस पुस्तक में मैंने इस बात को लिखा है और यह बात मैं सबको कहता हूँ कि जीतने के लिए चलना होगा।
हम्म। जी जी।
यदि हम चलेंगे ही नहीं तो जीतेंगे कैसे, है कि नहीं?
हम्म। बिल्कुल सर।
जीतने के लिए चलना होगा और चलने से पहले जलना होगा, यानी कि अपने अंदर की जो आग है उसको जलानी होगी,
वाह। हम्म। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
है ना। अपने आप को आपको एनलाइटन भी करना है, अपने अंदर की जो आग है आपको उसको जला करके रखना है।
हम्म।
हम लोग हमेशा शिकायत करते हैं कि कोई दूसरा मेरे लिए नहीं कर रहा है। देखिए, जिसको भी दूर तक जाना है, रास्ता कोई और नहीं बनाता है, रास्ता हमें खुद ही बनाना पड़ता है, सुविधाओं की व्यवस्था भी हमें खुद ही करनी पड़ती है और जब हम चलते हैं तो यह नहीं मालूम होता है कि रास्ते में कौन-कौन सी नई-नई परेशानियां आएंगी।
बिल्कुल सही बात। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जब परेशानियां आती हैं तो उनके समाधान भी साथ में आते रहते हैं।
ज़रूर आते हैं, बिल्कुल।
तो इस बात को भी हमें ख्याल रखना है कि समस्या, हर समस्या का एक समाधान होता है, हमारी दृष्टि वहाँ जाए या ना जाए, हर मुश्किल का हल होता है, आज नहीं तो कल होता है।
हम्म। और आपकी हम्म। और की क्या बात है। और आपकी इन बहुत इस बहुत अच्छे संदेश के साथ मैं आपको हार्दिक धन्यवाद देना चाहूँगी। वक्त निकाला आपने और हमारे जो दर्शक हैं उन्हें बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें बताई। धन्यवाद आपका।
नमस्कार।
और दर्शकों, आज हमने बात की श्री दीपक कुमार जी से, विशेष सचिव उद्योग विभाग, और बहुत कुछ जाना कि कैसे जो हमारे अंदर जो हुनर है, जो हमारे विचार हैं, उन्हें हम साकार रूप दे सकते हैं। तो चलिए कोशिश करते हैं हम सभी और मनाते हैं एक उद्यमी बिहार को भी। हमारे लिए भी थोड़ी कोशिश करिए, हमें ज़रूर बताइए कि कैसा लगता है आपको हमारा ये कार्यक्रम, क्या कुछ नया देखना चाहते हैं बिहार बिहान में। और इसके लिए नोट करिए हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम बिहार बिहान, निदेशक डीडी बिहार, दूरदर्शन केंद्र पटना, फ्रेजर रोड पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल आईडी है director D D K Patna at Gmail dot com.